हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के मॉक टेस्ट सॉल्व कर रहे हैं मध्य प्रदेश जीके के। तो अभी तक हम लोग इस तरह के आपके आठ टेस्ट ख़त्म कर चुके हैं। ये आपका नौवां टेस्ट है। कौन सा? नौवां टेस्ट। याद रखिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि परीक्षाएँ तभी दी जाती हैं अच्छे से जब आपकी तैयारी एक अच्छे लेवल पर पहुँच चुकी हो। तो अगर आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को अच्छे से नहीं पढ़ा है तो पढ़ लें, और हम लोगों ने भी आपका मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कवर किया हुआ है बहुत अच्छे से, चैप्टर चैप्टर बाय चैप्टर। ठीक है, तो आपकी सत्रह घंटे की करीब क्लास है। सुपर फास्ट रिवीजन के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसमें डली हुई है, उसे जाकर देख लें। उतना आपके लिए मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान काफ़ी है, उससे बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो चलिए इसमें हम लोग नौवें टेस्ट में आपके क्वेश्चंस देखते हैं और उनके आंसर देने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? क्या पूछ रहा है? मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो ये आपको बता देना है पचमढ़ी। ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर एक में ए ऑप्शन सही है। फिर आपका दूसरा क्वेश्चन क्या है? मध्य प्रदेश में कम वर्षा वाले क्षेत्र, मध्य प्रदेश में कम वर्षा वाले क्षेत्र हैं, सबसे अधिक पचमढ़ी और सबसे कम वाले क्षेत्र हैं। तो इसमें होगा आपका भिंड, मुरैना, ग्वालियर, इन क्षेत्रों में वर्षा कम होती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दूसरे में आपका डी होगा। क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्या है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान कहाँ अंकित किया जाता है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान कहाँ अंकित किया जा सकता है, किया जाता है? तो ये आपका विदिशा गंज बासौदा। क्वेश्चन नंबर तीसरे में आपका बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा चार, मध्य प्रदेश की एकमात्र ऋतु वैधशाला कहाँ है? मध्य प्रदेश की एकमात्र ऋतु ऋतु वैधशाला कहाँ स्थित है? तो आपको बता देना है इंदौर में है। कहाँ है? इंदौर में है आपकी। क्वेश्चन नंबर चार में आपका ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा पांच, मध्य प्रदेश की जलवायु है, मध्य प्रदेश की जलवायु है, तो ये आपकी समशीतोष्ण प्रकार की। पांचवा है बी ऑप्शन सही पांच में।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर छठवें की तरफ। मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु को क्या कहा जाता है? मध्य प्रदेश राज्य में ग्रीष्म ऋतु को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है, कहा जाता है यूनाला। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा सात, प्रदेश में शीत ऋतु को क्या कहते हैं? मध्य प्रदेश में शीत ऋतु को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं सियाला। बी ऑप्शन सही है। फिर है आपका क्वेश्चन आठ, प्रदेश में सर्वाधिक दैनिक तापांतर किस माह में मापा जाता है? मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक दैनिक तापांतर किस माह में माना मापा जाता है? तो आठ में होगा आपका ए, यानी कि मार्च में। क्वेश्चन है हमारा नौ, प्रदेश में शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभ से होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? मध्य प्रदेश राज्य में शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभ से होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं हम लोग मावठ। क्या है? डी ऑप्शन सही है बिल्कुल। क्वेश्चन है हमारा दस, निम्नलिखित में से किस माह के समूह को मध्य प्रदेश में द्वितीय ग्रीष्म ऋतु कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस माह के समूह को मध्य प्रदेश में द्वितीय ग्रीष्म ऋतु कहा जाता है? एक ग्रीष्म ऋतु के बाद द्वितीय ग्रीष्म ऋतु कहा जाता है। तो यह आपका सितंबर अक्टूबर में। दस में होगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर दस में क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। चलते हम लोग ग्यारह क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन ग्यारह की तरफ चलते हैं। क्या है कि क्वेश्चन हमारा, मालवा पठार पर किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? जो आपका मालवा पठार है इस पर किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो आपको याद रखना है सम जलवायु। ग्यारह में क्या होगा आपका? सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा बारह, मालवा पठार का सबसे गर्म महीना कौन सा है? जो आपका मालवा है पठार है, यहाँ सबसे गर्म महीना कौन सा रहता है? तो बारह में आपका मई है। क्या है? सी ऑप्शन सही है, मई महीना। क्वेश्चन है हमारा तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा पचमढ़ी में होती है, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा शहडोल में होती है, ये आपका गलत है।
मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान गंज बासौदा में दर्ज किया गया है, जाता है, सही है। मध्य प्रदेश में मालवा के पठार की जलवायु सम है, ये भी सही है। तो इसमें क्या होगा? बी, क्योंकि क्या पूछ रहा है? असत्य कथन पूछ रहा है। तो तेरह में आपका बी। अब देखिए, अब ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका, अगर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान आपने नहीं पढ़ा है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे अगर अच्छे से आपने नहीं पढ़ा है, क्योंकि इसमें तीन कथन आपको पता होना चाहिए कि कौन से सही हैं, तभी आप लोग सही इसे कर सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ जाकर पढ़ लें, बहुत ही साधारण शब्दों में पढ़ाया गया है वहाँ। ठीक है, बात करते हैं चौदह क्वेश्चन की। निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों को हमें चुनाव करना है। मध्य प्रदेश में अधिकांश वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है, बिल्कुल सही है आपका। राज्य में ऋतु वेधशाला इंदौर में है, ये भी सही है। बघेलखंड पठार औसत वर्षा 125 सेंटीमीटर होती है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है चौदह में ए। चलते हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। क्या है क्वेश्चन हमारा पंद्रह? सूर्य के उत्तरायण होने से मध्य प्रदेश की जलवायु में क्या परिवर्तन होता है? सूर्य उत्तरा उत्तरायण होने के से मध्य प्रदेश की जलवायु में क्या परिवर्तन होगा? तो याद रखना, तापमान में वृद्धि होगी। क्या होगा? तापमान में वृद्धि होगी। पंद्रह में क्या होगा आपका? ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा सोलह, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी तथा सर्दी में साधारण ठंड पड़ती है? तो ये आपका नर्मदा की घाटी। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपका सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन सत्रह, रतलाम नीमच किस वर्षा वाले क्षेत्र के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? रतलाम नीमच किस वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं आपके निम्न वर्षा वाले क्षेत्र। सत्रह में आपका सी होगा। सत्रह में क्या होगा? सी। क्वेश्चन है अठारह। क्वेश्चन क्या है? अठारह, जलवायु की भिन्नता के आधार पर मध्य प्रदेश को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? जलवायु की भिन्नता के आधार पर मध्य प्रदेश को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? तो ये आपका चार। कितने भागों में? चार भागों में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन है हमारा उन्नीस, राज्य में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? राज्य में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? तो ये आपका दक्षिण पश्चिम मानसून से। उन्नीस में क्या है आपका? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर है हमारा क्वेश्चन बीस, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चुनाव करना है हमें। निम्नलिखित कथन जो नीचे दिए गए हैं इनमें हमें असत्य कथन का चुनाव करना है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा पचमढ़ी में होती है, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश में अधिकांश वर्षा उत्तर पूर्वी मानसून से होती है, ये आपका गलत है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान गंजबासौदा में दर्ज किया गया, ये भी सही है। मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान पचमढ़ी में अंकित किया जाता है, ये भी आपका सही है। तो इसमें क्या होगा? बी ऑप्शन, क्योंकि ये आपकी अधिकांश वर्षा मध्य प्रदेश में दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। तो इसमें क्या होगा? बीस में असत्य, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन असत्य होगा। ठीक है, चलते हैं हम लोग इक्कीस क्वेश्चन की तरफ। कौन से? इक्कीस क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? जो नीचे कथन दिए गए इनमें हमें सही कथन नहीं है देखना है। तो इक्कीस में हमारा नर्मदा क्षेत्र में अधिकतम औसत दैनिक तापमान मई तथा न्यूनतम तापमान आपका दिसंबर में रहता है, बिल्कुल सही है। कर्क रेखा बघेलखंड पठार क्षेत्र के उत्तर से गुजरती है, ये आपका गलत है। सतपुड़ा के महादेव पर्वत तथा तामिया के पठारी क्षेत्र में औसत मासिक वर्षा तेईस सेंटीमीटर के लगभग है, सही है। मध्य प्रदेश की औसत वार्षिक वर्षा लगभग एक सौ बारह सेंटीमीटर है, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आपका कौन सा गलत होगा? बी ऑप्शन। ठीक है, क्वेश्चन है हमारा बी बाईस, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। कथन ए, मध्य प्रदेश में सर्दी और गर्मी दोनों ही ऋतुओं में वायु दाब की रेखाएं पूर्व से पश्चिम की ओर जाती हैं, ये आपका सही है। कारण आर, जून में उत्तर पश्चिमी भारत में न्यूनतम तापमान वायु दाब का केंद्र बनने से सागरों के ऊपर से बहने वाली हवाएं भारत से बाहर की ओर चलने लगती हैं, ये आपका गलत है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस में आपका कथन ए सही है, लेकिन कारण जो है आर, ये आपका गलत है। तो इसमें क्या होगा? सी, ए सही है परंतु आर बिल्कुल गलत है। तो ये था आपका नौवां टेस्ट। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे दसवें टेस्ट के बारे में।